पहले एलावाद हाई कोट ने कहा था कि धर्मांतरन राश्ट की सुरक्षा के लिए खत्रा है और अब जार्खंड हाई कोट ने कहा है कि घुसपैट हमारी राश्टी सुरक्षा के लिए खत्रा है जार्खंड हाई कोट ने जार्खंड की सरकार को दो सपता का समय दिया है और उनसे पूछा है कि जो जार्खंड में घुस पैठी है आ गए हैं बंगला देशी रोहिंग्या जो जार्खंड में ट्राइबल हमारी बहन बेटियां हैं उनको फसाते हैं लब जहाद करते हैं और जब शादी विवा कर लेते हैं फिर उनके घर में बश जाते हैं फिर शादी विवा करने के बाद आधार बनवा लेते हैं रासन कार बनवा लेते हैं ड्राइविंग लाइसंस बनवा लेते हैं इनको identify कैसे करेंगे, इनको detect कैसे करेंगे, इनको detain कैसे करेंगे और इनको deport कैसे करेंगे पूरी कार योजना उन्होंने मांगी है जारखंड के पुलिस प्रसासन से कि आप उझे दो सप्ता के अंदर बताईए कि घुसपैठियों को ढूणने, उनको रोकने, उनको वापस भेजने की क्या विवस्ता होने वाली है मैंने 2017 में Supreme Court में PIL फाइल किया था और वो PIL मेरी आस्तक pending है मैंने 2017 में का था कि 5 करोड घुसपैठिये भारत में रह रहे हैं, 5 करोड आस्तेलिया की जनसंख्या 2 करोड है और भारत में 5 करोड घुसपैठिये है कनाडा की जनसंख्या 4 करोड है और भारत में 5 करोड घुसपैठिये है और ये 5 करोड का डाटा मैंने 2024 में नहीं, 2017 में दिया था, अब उनकी संख्या और बढ़ चुकी है मात्र पांच हजार घुस पैठिये गए थे उन्होंने परशिया को इरान बना दिया और भारत में तो पांच करोड घुस पैठिये आ चुके हैं ऐसा भारत का कोई जिला नहीं है जहां घुस पैठिये नहीं रहते हैं ऐसा कोई भारत की तहसील नहीं है जहां घुस पैठी नहीं आते हैं जहां नहीं पहुँचके हैं घुस पैठी बॉर्डर पे 2000 रूपय दे के अंदर आते हैं अंदर आके 2000 रूपय में आधार बनवा लेते हैं 2-3,000 रूपए में रासनकार बनवा लेते हैं, 3-4,000 रूपए में ड्राइविंग लाइसंस बनवा लेते हैं, 2-3,000 रूपए खर्च करते हैं, ओटर आईडी में नाम जुड़वा लेते हैं, और जब उनके पास 4-5 कागज हो जाता है, फिर उसके बाद वो बैंक में खाता खोल लेते हैं और जारखंड में तो घुसपैटियों को डबल फाइदा हो रहा है पहला आदिवासी महिलाओं से शादी कर लेते हैं तो सारी जो ट्राइबल की योजना है जो आदिवासियों के मिलने वाले सारे लाब है उनको मिलने लगता है रिजर्वेशन का भी उनको फाइदा मिलता है एसी जो ट्राइबल का फाइदा है और भी मिलता है उनको मुफ्त मेरासन मुफ्त में दुकान मुफ्त में मकान मुफ्त में अनाज वो सारा फाइदा भी उठाते हैं दूसरा कनवर्ट कर लेते हैं वहां की ट्राइबल महिलाओं को और कनवर्ट करने के बाद मुस्लिम बना देते हैं और फिर मुसलिम बन के जो माइनाटी अफेर्मिस्टी का स्कीम है माइनाटी कमीशन वाली स्कीम है उसका भी फाइदा उठा रहे है तो ट्राइबल एरियाज में जो घुस पैठ यह है इनको double फायदा हो रहा है सिद्यू ट्राइब का भी फायदा पूरा मिल रहा है और माइनाटी का भी पूरा फायदा मिल रहा है और घुस्पैट इसलिए हो रही है चैनकी 1946 का जो foreigner act है महा घटिया है सड़ा हुआ रदी की टोकरी में फेकने लायक है दुर्भाग ही है उस फॉर्णर रेक्ट पे 1946 के जो फॉर्णर रेक्ट है उस पर संसद में चर्चा ही नहीं हो रहे हैं लोग्सवा में चर्चा ओर निराज सवाराज सवा में बेकार की बातों पर बतोले बाजी होगी चुटकुले सुनाए जाएंगे सेरो शैरी होती रहेगी और कभिता पाठ होता रहा है सब कुछ होता है संसद में लेकिन गुसपैट क्यूं हो रही है गुसपैट का मूल कारण क्या है गुसपैट का स्थाई समाध गुसपैट को रास्ट की सुरक्षा के लिए खत्रा घोसित करना होगा और गुसपैट अगर रोकना है तो गुसपैट को हमें देश की एकता खंडता के लिए खत्रा घोसित करना होगा और गुसपैट अगर रोकना है तो हमें इसको एक देशद्रो घोसित करना होगा और गु गुसपैट अगर रोकना है तो हमें इसे वेजिंग वार डिक्लेयर करना होगा वेजिंग वार में आजीवन का रावास फांसी होती है लेकिन हमने गुसपैट को वेजिंग वार डिक्लेयर ही नहीं किया इसलिए कोई भी जिले की पूरे देश में कोई भी पुलिस वेजिंग कोई ड्राइविंग लाइसंस देता है सब उनको बनवा बनवा के देते हैं तो गुस्पैठियों और उनके मददगारों के खिलाब गैंग एस्ट्रेक्ट लगाना होगा उनकी 100% परपर्टी जब करना होगा उनकी नागरिक्ता खतम करना होगा उनको आजीवन का रावास फांसी देना होगा तब जाके घुस्पैठ रुकेगी और वह भी तारीक पर तारीक चलती रही तब भी घुस्पैठ नहीं जापान में किसी को घुसपैट करने की हिम्मत नहीं होती, सिंगापुर में घुसपैट करने की हिम्मत नहीं होती, कोरिया में घुसपैट करने की हिम्मत नहीं होती, भारत में घुसपैट करने की हिम्मत होती, क्यों, क्योंकि हमारा कानून सड़ा हुआ है, अगर कोई पुलि 2017 में आ गए अभी 2024 में इनकी संख्या 5.5 क्रोड के असपास हो चुकी है क्योंकि जो यहां है वह हर साल बच्चे भी पैदा कर रहे हैं भारत के नौ राज्यों की डिमोग्राफी बदल चुकी है भारत में 28 राज्ये हैं आठ केंद्र सासित प्रदेश हैं यानि टोटल हो गए 36 इस 36 में से नौ राज्यों की डिमोग्राफी बदल गई है यानि 25 परसंट राज्यों की डिमोग्राफी बदल चुकी है उसका मूल कारान है घ गुस्पैट, धर्मांत्रन और जनसंख्या विस्वोड भारत में 6000 तहसीले हैं उसमें से 1500 तहसीलों की डिमोग्राफी बदल चुकी है यानि 25% तहसीलों की डिमोग्राफी बदल चुकी है इसका मूल कारान है गुस्पैट, धर्मांत्रन, जनसंख्या विस्वोड भारत के परसंट बॉर्डर की तहसीलों की डिमोग्राफी बदल चुकी है चाहे वो नेपाल का बार्डर हो पाकिस्तान का बार्डर हो हिमालय का बार्डर हो म्यामार का बार्डर हो या इधर आप चलिए समुद्र का बार्डर हो जो हमारे भारत के बार्डर पे 300 तहसीले हैं इनकी 300 की 300 की डिमोग्राफी बदल चुकी है, इसका मूल काराण है घुसपैट, धर्मांतरण, जनसंख्या विस्वोट, और संसद में तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू- किया गुस पैठियों के खिलाफ और गुस पैठियों के मदद्गारों के खिलाफ एनेसे नहीं लगाया UAPA नहीं लगाया वेजिंग वार की धारा नहीं लगाया गैंगे स्रेक्ट नहीं लगाया इनकी hundred percent प्रोपरट्टी जबत नहीं किया इनके उपर देश द्रो की धारा नहीं लगाई इनको आज इवन का रावास फांसी नहीं दिया तो याद रखिएगा आने वाले टाइम में पूरे देश से हिंदू खतम हो जाएगा 25 से 30 साल के अंदर और 2047 में वही होगा जो 1947 में हुआ था और इसके लिए जिम्मेदार होंगे ये नेता और एक बात याद रखिएगा आज के नेता 25 साल के बाद आपका घर बचाने नहीं आएगे आज के नेता 25 साल बाद जब ये घुसपैठी आपका घर जलाएंगे इसमें कोई आपका घर इसलिए मैं ваш जोडत कर रहा हूं इस विशे को बढ़ा वास्तों में भारत को बचाएगा तो कानून बचाएगा गुसपैट नी onions कानून जनसंख्या न्याधन कानून इसलिए मैं आपसे हाथ जोड के निवेदन कर रहा हूँ, इस विशे को बढ़ाईए, पांच-पांच हजार फेस्बुक फ्रेंड बनाईए, समस्या लिखिये, उसका मूल कारण लिखिये, अस्थाई समाधान लिखिये, नेताओं की बतोले बाजी से दूर हो जाईए, पॉल यह सत्य रिटायर हो चुके होंगे, सत्ता का मजा ले चुके होंगे, सांसत विधायक बन चुके होंगे, पैंसन ले रहे होंगे, आपका घर कोई यह बचाने नहीं आएगा